जैश्री रादेकिष्णा पॉर्णी कता की अनुसार एक दिन हनमान जी राम बक्ती में डूबे हुए थे तब ही वहां से शनीदेव का गुजरना हुआ शनीदेव को अपनी शक्ति पर बहुत गमरता वे किसी का भी जीवन तहस सहस कर सकते थे इस कारण अहम में चूर होकर उ हनमान जी का ध्यान बंग करने की कोशिश कर रहे थे लेकिं सफलता नहीं मिली उन्होंने फिर प्रयास किया और का अरे उबानर आंगे को देख मैं तेरी सुक शांती को नस्ट करने आया हूं इस संसार में ऐसा कोई नहीं जो मेरा सामना कर सके शनीदेव को ब्रहमता की इतन कर शनीदेव को गुसा आ गया वे बोले अरी मुर्क बंदर मैं तीनों रोकों को बैबित करने वाला शनी हूं आज मैं तेरी राशी में प्रवेश करने जा रहा हूं रोक सकता है तो रोक ले हनमान जी ने तब भी अविनम्रता को नहीं त्यागा और कहा कि शनीदेव कुरो हनमान जी ने एक जटके से ही अपने हाथ को शनीदेव की पकर से चुड़ा लिया इसके बाद शनी ने विक्राल रूप दारंत दिया और उनकी दूसरी हाथ पकरनी चाही तो हनमान जी को हलका सा कुरोध आ गया और अपनी पूंच से शनीदेव को लपेट लिया इसके का हाल बेहाल हो गया शनीदेव ने मदद के लिए कई देव देवतां को पकाड़ा लेकिन कोई भी मदद के लिए नहीं आया अंत में शनीदेव ने कहा दया करो वानराज मुझे अपना एंकार का फ़ल मिल चुका है मुझे शमा कर दे बविश्य में आपकी चाया से भी दूर होगे तब से शनीदेव हनमान जी की पूजा करने वालों को परिशान नहीं करते इसलिए शनी को शांत करने के लिए हनमान जी की पूजा करने की सलाव दी जाती है तो यह आज की वीडियो है अगर आप कोई वीडियो अच लगी तो लाइक शेर कमेंट कीजिए और यूनी को सब्स्राइब कीजिए